शाम जिनकी नए झगड़ों में फसादों में कटी, रात बस खुदकुशी करने के इरादों में कटी, ऐसे कमबख्तों को मरने से बचा लूं तो हंसूं।
भारत में रहना है तो भारत से प्यार करो, नहीं इस भारत से मुख मोड़ जाइए। जिस मुल्क के रिवाज रीति नीति हो पसंद, उस मुल्क से ही नेज नाता जोड़ जाइए।
एक राजा ने मांग भरी फिर मेरा मस्तक फोड़ दिया, एक राजा ने मांग भरी फिर मेरा मस्तक फोड़ दिया, पांच साल वाला गठबंधन दस महीने में तोड़ दिया।
सुलझा विवाद श्री राम जन्मभूमि वाला बन रहा मंदिर है जय सिया राम की। नाच नर नारी झूम धरती को चूम चूम, देवगण बोले जय जय अयोध्या धाम की।
तुमने गोकुल की गोपियों से अगर प्रेम का व्याकरण पढ़ा,
क्या बात है, क्या बात है, क्या कहने, क्या
फर्क नहीं होता है राजा और भिखारी में, दोनों की सांसें काटी हैं समय की तेज कटारी ने।
भारत के नौजवानों भारती पुकारती है, भेदभाव छोड़कर साथ साथ आइए। दांव पे लगी है फिर भारती की लाज, आज सिंहनाद कर सोए राष्ट्र को जगाइए।
दोस्तों नमस्कार, मैं डॉक्टर प्रवीण शुक्ल आपको प्रणाम करता हूं। सतमोला कवियों की चौपाल में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं।
भोली, मैं तेरे बच्चे का बाप बनने वाला हूँ, ये देख।
ओ फुद्दू, एक गैस से भरा गुब्बारा अपनी माँ को दिखाइयो।
लाइफ में कुछ बातों का पचना बहुत मुश्किल,
और जब हो साथ सतमोला और उसका चटपटा टेस्ट, तो हर चीज पचेगी आसानी।
Satmola celebrates the release of Fukrey 3 in theatres near you.
हर पल मस्ती और रंगीन विद सतमोला नमकीन, इससे बेटर है नथिंग सतमोला नमकीन। डिफरेंट टेस्ट है बेमिसाल, पनीर भुजिया भी कमाल, इसके टेस्ट के सब शौकीन, हाँ सतमोला नमकीन।
सतमोला स्वीट्स एंड नमकीन, इससे बेटर है नथिंग।
हाँ सतमोला नमकीन।
नमस्कार, सतमोला कवियों की चौपाल में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। सतमोला कवियों की चौपाल में आज हमारा परम सौभाग्य है कि आज हमारे बीच में जो उपस्थित हैं, आज इस कार्यक्रम को जो भव्य गरिमा में एक आनंद हमें प्रदान किया करने वाले जो हमारे साथ उपस्थित हैं, उनका नाम होता है श्री डॉक्टर संदीप मारवा।
Doctor Sandeep Marwah A A F T के आप चांसलर हैं और ये जो एकेडमी है, इस एकेडमी से बहुत ही हज़ारों की तादाद में जो इसके स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ से निकल करके अपने परचम को फहरा रहे हैं। आप जो वर्तमान में जो नोएडा है, आज नोएडा जो आज अंतर्राष्ट्रीय फलक पर उपस्थित है, उसका जो कारण है और उसके जो एक पुरोधा है वो डॉक्टर संदीप मारवा ही हैं। डॉक्टर संदीप मारवा जो अपने जो संदीप मारवा जी मारवा स्टूडियो के आप चेयरपर्सन हैं और आपने लगभग सैंतीस सौ फिल्मों का निर्माण किया है, जिसमें से हज़ार से अधिक तो स्थापित फिल्म कलाकार बन चुके हैं, सिल्वर स्क्रीन के कलाकार बन चुके हैं। साथ ही जो सबसे बड़ी बात है, आप स्वयं लिट फेस्ट करते हैं और फिल्म फेस्टिवल आयोजन करते हैं और आपके फिल्म फेस्टिवल की ख्याति अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होती है और उसकी ख्याति निरंतर बढ़ रही है। और आज जो आप हमारे बीच में उपस्थित हैं, आप एक साहित्य के संवर्धन करने वाले नायक हैं। उस नाते आपको हमने अपने सतमोला कवियों की चौपाल में बुलाया, क्योंकि एक आ, फिल्म से जुड़ा हुआ व्यक्ति जो खुद अपने आप में एक यूनिवर्सिटी हो, वह साहित्य के प्रति कितना अनुरागी हो सकता है। इसलिए ये हमारा परम सौभाग्य है कि आज हमारे बीच में डॉक्टर संदीप मारवा जी उपस्थित है। एक बार पुनः हम उनका हम स्वागत करते हैं।
Thank you, thank you very much.
हमारे बीच में उपस्थित हैं देश की सुप्रसिद्ध लब्ध प्रतिष्ठित उर्दू शायरा कवित्री अना दहलवी जी। हमारे बीच में उपस्थित हैं देश ही नहीं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ख्याति प्राप्त बहुत ही जो हास्य व्यंग्य के कवि हैं और प्रज्ञान पुरुष कहा जाता है, यानी कि आपने विज्ञान के ऊपर जितनी हास्य व्यंग्य की चुटीली रचनाएं दी हैं वो शायद किसी ने नहीं दी। और आप विज्ञान Kavi Sammelan में भी आप पाए जाते हैं, छाए जाते हैं। जोरदार तालियों के साथ पंडित सुरेश नीरव। हमारे बीच में उपस्थित हैं देश की लब्ध प्रतिष्ठित गीतकार और शायरा डॉक्टर पूनम माटिया।
सतमोला कवियों की चौपाल में हम सबसे पहले जिनको कविता पाठ कराने जा रहे हैं, और वो एक उर्दू अदब की बहुत ही शानदार एक कवित्री हैं, अगर मैं कहूँ विश्वविख्यात हैं। और सबसे बड़ी बात है कि कवि और साहित्यकार होना बड़ी बात नहीं है, उसका मर्म और धर्म समझना बहुत बड़ी बात होती है व्यवहार में। उसको सिद्ध कर रही है हमारे बीच में उपस्थित उर्दू की शायरा अना दहलवी, जिनको मैं बड़े स्नेह से, प्रेम से अना दीदी बोलता हूँ। और अना दीदी के लिए बहुत बार भी मैं अपने tv शो पे बोल चुका हूँ, उनके लिए जिस मिजाज की वो शायरा है, दो पंक्ति कहना चाहूँगा। कहूँ क्या किस तरह से जिंदगी को जी लिया मैंने, कहूँ क्या किस तरह से जिंदगी को जी लिया मैंने, चुभन सुई घुटन धागा लबों को सी लिया मैंने, लबों को सी लिया मैंने। आनंद
आप सभी को मैं मेरी तरफ से आदाब, नमन, प्रणाम और Sadhna Channel की बहुत शुक्रगुजार हूँ। बहुत ही मोहब्बतें मिली हैं इस चैनल पे मुझे, और ख़ास तौर पे सतमोल सतमोला चौपाल की और मेरे प्रवीण भैया की, कि जब जब आई हूँ मुझे बहुत ही मोहब्बतों से नवाजा गया है। उम्मीद है मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, जो भी मुझे देख रहे हैं, उनसे भी मुझे उतना ही प्यार मिलेगा।
स्वागत,
ये मैं आपके समक्ष एक बहुत ही खूबसूरत और नया गीत लेकर आई हूँ। कोशिश कर रही हूँ आज पहली बार पढ़ने की कि शायद आप सब लोग भी सुने और जो मेरे सुनने वाले हैं वो मेरे श्रोता जो है सामने हैं वो गौर से सुने।
स्वागत, स्वागत, स्वागत।
सुनिएगा,
चार पाँच तीन चार।
सुनिए। खुद को संभाले रखना, तुम खुद को संभाले रखना।
आहा हा,
गीत है, सुनिएगा। खुद को संभाले रखना, अगर तालियां बज जाए तो बड़ा मजा आएगा मुझे।
हाँ,
खुद को संभाले रखना, तुम खुद को संभाले रखना, खुद को संभाले रखना, तुम खुद को संभाले रखना। चांद सितारे बुझ जाए तो दिल में उजाले रखना, खुद को संभाले रखना, तुम खुद को संभाले रखना।
आहा,
बहुत शुक्रिया, बहुत आभार, बहुत मन दिया। और ये बंद सुने। ये मायूसी का आलम, ये तरसी तरसी बाहें, ये मायूसी का आलम, ये तरसी तरसी बाहें, ये सूरज की चिंगारी, ये चलती जलती राहें। छाँव मिले जिस छत के नीचे वो छत डाले रखना, खुद को संभाले रखना, तुम खुद को संभाले रखना, खुद को संभाले रखना, तुम खुद को संभाले रखना। चांद सितारे बुझ जाए तो दिल में उजाले रखना, खुद को संभाले रखना, तुम खुद को संभाले रखना। ये धूल के छाए बादल, ये फूल से खाली डाली, ये धूल के छाए बादल, ये फूल से खाली डाली, ये खंजर के उजियाले, ये जख्मों की हरियाली। ये धूल के छाए बादल, ये फूल से खाली डाली, ये खंजर के उजियाले, ये जख्मों की हरियाली। नफरत के बाजार में रहकर प्यार को पाले रखना, खुद को संभाले रखना, तुम खुद को संभाले रखना, खुद को संभाले रखना, तुम खुद को संभाले रखना। चांद सितारे बुझ जाए तो दिल में उजाले रखना, खुद को संभाले रखना, तुम खुद को संभाले रखना। ये उजड़ी उजड़ी महफिल, ये फीकी फीकी दुनिया, ये उजड़ी उजड़ी महफिल, ये फीकी फीकी दुनिया, ये बिन पानी की झीलें, ये सूखे सूखे दरिया। ये उजड़ी उजड़ी महफिल, ये फीकी फीकी दुनिया, ये बिन पानी की झीलें, ये सूखे सूखे दरिया। प्यास के दिन आने वाले हैं, भर के प्याले रखना, खुद को संभाले रखना, तुम खुद को संभाले रखना, खुद को संभाले रखना।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत बहुत अच्छे, बहुत
तुम खुद को संभाले रखना, चांद सितारे बुझ जाए तो दिल में उजाले रखना, खुद को संभाले रखना, तुम खुद को संभाले रखना। बहुत
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत सतमोला कवियों की चौपाल में अब मैं जिनको प्रस्तुत करने जा रहा हूं वे हैं देश के लब्ध प्रतिष्ठित प्रज्ञान पुरुष पंडित सुरेश नीरव जी।
आभार सबका, बहुत शुक्रिया।
पंडित सुरेश नीरव जी संस्कृति समन्वय समिति के नाम से पटल भी चलाते हैं और देश के लब्ध प्रतिष्ठित कवियों के साथ नवरचनाकारों को भी प्लेटफॉर्म देते हैं। और सतमोला कवियों की चौपाल समविचारित संस्थाओं के साथ परस्पर एक सूझबूझ का हम नाता समझौता रखते हैं। हम चाहते हैं कि जिस प्रकार से पंडित जी कार्य कर रहे हैं वो आगे बढ़ता रहे। और पंडित जी की एक जो विशेषता है वो विशेषता है कि हास्य को गेयता की दृष्टि से प्रस्तुत करते हैं। हास्य और गेयता का सम्मिश्रण करके जो वो खोमचा जमाते हैं वो अपने आप में भी अद्वितीय है। और पंडित जी श्रृंगार, और वो भी जब अना दहलवी साथ बैठी हो तो श्रृंगार इनके मुंह से निकलना शुरू हो जाता है। वैसे तो मूलतः वो हास्य के कवि हैं। <laughs> तो मैं पंडित जी के लिए दो पंक्तियां निवेदित करना चाहूँगा। वो पंक्तियां डॉक्टर कुंवर बेचैन श्रद्धेय मेरे काव्य गुरु डॉक्टर कुंवर बेचैन जी की हैं और उसी मूड पे वो आज पढ़ना चाहते हैं। वो डॉक्टर कुंवर बेचैन जी कहते हैं, नदी बोली समंदर से मैं तेरे पास आई हूँ, मुझे भी गा मेरे शायर, मैं तेरी ही रुबाई हूँ, मैं तेरी ही रुबाई हूँ। पढ़ाई।
नमस्कार दोस्तों, मैं सुरेश नीरव आज सतमोला कवियों की चौपाल में आया हूँ। एक गज़ल पढ़ूँगा। गज़ल को यूँ तो बड़ा संजीदा तेवर की विधा की चीज़ मानी जाती है, लेकिन मैंने उस गज़ल की ओठों पर मुस्कुराहट लाने की कोशिश की है।
स्वागत।
एक मुस्कुराती सी गज़ल सुनिएगा, देखिएगा
स्वागत है सर।
कि दुश्मनों ने तो चलो रास्तों में बम फोड़ दिए, दुश्मनों ने तो चलो रास्तों में बम फोड़ दिए, तुमने तो चाहने वालों के ही दिल तोड़ दिए।
आहा, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।
दुश्मनों ने तो चलो रास्तों में बम फोड़ दिए, तुमने तो चाहने वालों के ही दिल तोड़ दिए। सर उठा कर न मिला आँख की हम जैसों ने, सर उठा कर न मिला आँख की हम जैसों ने, कितने बहते हुए दरिया के रुख मोड़ दिए।
आहा हा, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।
सर उठा कर न मिला आँख की हम जैसों ने, कितने बहते हुए दरिया के रुख मोड़ दिए। और एक शेर दे रहा हूँ, ये मैं कहीं भी जाता हूँ तो मेरे से पहले ये शेर पहुँच जाता है।
हम्म, स्वागत।
देखिएगा, शेर देखिएगा। इसका थीम केवल इतना है कि जब अपने पर दर्द आता है तो दूसरे का दर्द समझ में आता है।
हम्म, वाह।
शेर देखिएगा। अपने घर छूट के जब जेल से आया कैदी, अपने घर छूट के जब जेल से आया कैदी, बंद पिंजरे में जो पंछी थे सभी छोड़ दिए।
आहा आहा, वाह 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 वाह, बहुत बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।
अपने घर छूट के, अपने घर छूट के जब जेल से आया कैदी, अपने घर छूट के जब जेल से आया कैदी, बंद पिंजरे में जो पंछी थे सभी छोड़ दिए।
आय हाय, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।
और कहे मैं जुगनू के इतने हैं आज के लड़के, कहने में जुगनू के इतने हैं आज के लड़के, बल्ब जलते थे जो खंभों पे सभी फोड़ दिए।
बहुत से तोड़ दिए। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।
कहने में जुगनू के इतने हैं आज के लड़के, कहने में जुगनू के इतने हैं आज के लड़के, बल्ब जलते थे जो खंभों पे सभी फोड़ दिए। और एक शेर दे रहा हूँ, ऐसी आसत मुझे इतना तो बता दे आखिर।
हम्म, आय हाय,
आर्य जी सुनिएगा, आपको भेंट करता हूँ।
हाँ स्वागत।
ऐसी आसत मुझे इतना तो बता दे आखिर, राजनीति मुझे इतना तो बता दे आखिर, सारे भारत के गधे दिल्ली में क्यों छोड़ दिए।
ये भेंट आगे पहुंचा दूंगा। आह, वाह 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 वाह, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे बहुत बहुत अच्छे बहुत बहुत अच्छे बहुत बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे
ऐसी तू मुझे इतना तो बता दे आखिर, राजनीति मुझे इतना तो बता दे आखिर, सारे भारत के गधे दिल्ली में क्यों छोड़ दिए।
बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत बहुत अच्छे।
और हमें फनकार संपत्ति हमारी है कलम, हमें फनकार संपत्ति हमारी है कलम, दिल के टूटे थे जो रिश्ते वो सभी जोड़ दिए।
हम्म। बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत
हमें फनकार संपत्ति हमारी है कलम, दिल के टूटे थे जो रिश्ते वो सभी जोड़ दिए। दुश्मनों ने तो चलो रास्तों में बम फोड़ दिए, तुमने तो चाहने वालों के ही दिल तोड़ दिए।
बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत बहुत अच्छे बहुत बहुत अच्छे।
धन्यवाद, आपने इतनी मोहब्बतों से, इतने प्यार से, इतने स्नेह से मेरे गज़ल को, मेरे कविता पाठ को सुना।
बहुत आभार, बहुत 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 आभार बहुत आभार पंडित जी।
फिर कभी आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, धन्यवाद।
पंडित जी, जो आपने भारत के सारे गधे छोड़ने की बात कही, वो राजनीति भी तो आती है। आजकल हम tv चैनलों पे जो डिबेट देखते हैं ना, वहाँ बकरे भी छोड़ दिए जाते हैं, हर पार्टी से एक बकरा बुलाया जाता है और मुर्गे भी छोड़ दिए हैं, मुर्गों की लड़ाई होती है और एंकर एंकर उसमें मदारी होता है और क्या ना किस प्रकार से अच्छे अच्छे प्रबुद्ध लोग, अगर मैं नाम, अगर किसी पार्टी का नाम लेना चाहूँ तो एक सुप्रिया श्रीनेत होती हैं, वो मुर्गी बन के आती हैं, वो बड़ी कू कू कुटर कू कुटर कू करती हैं।
<laughs> तो मुर्गे भी छोड़ दिए, मुर्गे भी लड़ाए जाते हैं।
कोई दूसरी पार्टी की वो रागिनी नायक आती है, कोई क्या नाम संजय सिंह आया करते थे, आजकल फ़िलहाल वो जेल में हैं, रेस्ट कर रहे हैं। तो ये प्रकार से वाकई में जो, जो आपने राजनीति का चित्रण किया, बहुत अच्छे, जो गधों को आपने, भारत के गधों को वो पूछा है, सच्चाई ये है कि राजनीति की ये गधे आवश्यकता है, राजनीति की ये मुर्गे आवश्यकता है। और ये विद्रुपताओं को जब हम देखते हैं तो शुद्ध राजनीति की बात करते हैं तो उसमें अनेक लोग भी आते हैं, लेकिन आपने जो इतना तीखा व्यंग किया है उसके लिए आपको हार्दिक साधुवाद।
धन्यवाद, शुक्रिया।
तो अब ऐसे में जब देश की बात करते, चुनावों के परिणाम आ चुके हैं और अभी भी मैं देख रहा हूँ tv चैनल्स पे मुर्गे मुर्गियां लड़ रहे हैं, कोई बधाई किसी को दे रहा है, कोई बधाई छीन रहा है। ऐसे में सबरस मुसरानी याद आते हैं कि हाई कमान ने, राजेंद्र राजा जी की पंक्तियां याद आ रही हैं सबरस मुसरानी के लिए, हाई कमान ने भैया जी को पार्टी से निकाल दिया, यानी कि हीरे को कांच समझ नाली में डाल दिया। मेरी धर्म पत्नी बड़े दुखी स्वर में बोली, देखो जी पहले नेताजी कोठी बंगला कार से देश चलाते थे और आज पान की दुकान लगा रहे हैं। मैंने कहा अरे बेवकूफ, ये पहले भी चूना लगाते थे और आज भी चूना लगा रहे हैं। आइए सबरस मुसरानी जी।
किसी भी नेता का मजाक उड़ाना अच्छी बात नहीं है, लेकिन जो नेता देश का मजाक उड़ाते हों, मैं उनकी मजाक उड़ाऊं तो कोई बुरी बात भी नहीं है। एक राग सुना रहा हूं ऐसे नेताओं के लिए जो देश में इस वतन में रहकर और घोटाले करते हैं, भ्रष्टाचार करते हैं, जेल की हवा खाते हैं, तो ऐसे नेताओं के लिए यानी भ्रष्टों के लिए मैं एक राग सुना रहा हूं, सुने। इस राग का नाम है गर्दभ राग। गर्दभ राग। और इसका जो गायन काल है, हर काल हर समय पर गाया जाता है। और इसमें जो ताल है, तीन ताल चार थाप, तीन ताल चार थाप। और इसका जो स्वर है, सुर जो इसका है सुर, वो है असुर। आप देखें, मैं ये गर्दभ राग सुना रहा हूं, सुने। आ आ आ नेताजी हमसे करो न हासी ठट्टा, नेताजी हमसे करो न हासी ठट्टा, नेताजी हमसे करो न हासी ठट्टा। पहले दिखाते झूठे सपने, पहले दिखाते, पहले दिखाते, पहले दिखाते झूठे सपने, पहले दिखाते झूठे सपने, फिर ठुल्लू ओ सिंगट्टा, नेताजी हमसे करो न हासी ठट्टा, नेताजी हमसे करो न हासी ठट्टा, नेताजी हमसे। इसका पहला बंद है। महल दुमहले खड़े तुम्हारे, महल दुमहले, महल दुमहले, महल दुमहले खड़े तुम्हारे, महल दुमहले खड़े तुम्हारे, अपना गिरासू अट्टा, नेताजी हमसे करो न हासी ठट्टा, नेताजी हमसे करो न हासी ठट्टा। और इसका अगला अगला जो बंद है वो भी बहुत अच्छा है, आप देखें। तुम होटल में रबड़ी सट को, तुम होटल में, तुम होटल में, तुम होटल में, तुम होटल में रबड़ी सट को, तुम होटल में रबड़ी सट को, हम पीते हैं मट्ठा, नेताजी हमसे करो न हासी ठट्टा, नेताजी हमसे करो न हासी ठट्टा, नेताजी हमसे करो न हासी ठट्टा। और आगे, दिन में डोलो तुम पैर पूजते, हाय हाय राम, हा, आ, आ, दिन में डोलो तुम, दिन में डोलो तुम, दिन में डोलो तुम पैर पूजते, दिन में डोलो तुम पैर पूजते, रात हाथ में कट्टा, नेताजी हमसे करो न हासी ठट्टा, नेताजी हमसे करो न हासी ठट्टा, नेताजी हमसे करो न हासी ठट्टा। और अंत में इसका, राजनीति के तुम हो बगुला, राजनीति के तुम हो बगुला, तुम हो बगुला, राजनीति के तुम हो बगुला, बगुला, राजनीति के, राजनीति के, रा, राजनीति के तुम हो बगुला, तुम हो बगुला, तुम हो बगुला, राजनीति के तुम हो बगुला, राजनीति के तुम हो बगुला, हम उल्लू के पट्ठा, नेताजी हमसे करो न हासी ठट्टा, नेताजी हमसे करो न हासी ठट्टा। पहले दिखाते झूठे सपने, पहले दिखाते झूठे सपने, फिर ठुल्लू और सिंगट्टा, नेताजी हमसे करो न हासी ठट्टा, नेताजी हमसे करो न हासी ठट्टा। Thank you, धन्यवाद।
अभी लेते हैं एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक। कमर्शियल ब्रेक के बाद फिर मिलते हैं अपने सहयोगी प्रशांत अवस्थी, नलिनी राज मौसम के साथ सतमोला कवियों की चौपाल में। मिलते हैं एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद।
भोली, मैं तेरे बच्चे का बाप बनने वाला हूँ, ये देख।
ओ फुद्दू, एक गैस से भरा गुब्बारा अपनी माँ को दिखाइयो।
लाइफ में कुछ बातों का पचना बहुत मुश्किल
और जब हो साथ सतमोला और उसका चटपटा टेस्ट तो हर चीज पचेगी आसानी।
Satmola celebrates the release of Fukrey 3 in theaters near you.
जितना जी में आए खाओ, बस खाते ही खाते जाओ, डरने की क्या बात है जब सतमोला साथ है। टेस्ट है इसका सबसे निराला, हर दिल पर जादू कर डाला, स्वाद स्वाद में जमकर खाया, सतमोला ने खूब पचाया।
खाने से डरता है क्या?
सतमोला।
आइए अंतराल के बाद में एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने मनपसंद प्रोग्राम सतमोला कवियों की चौपाल में। आज इस चौपाल को एक नया रूप प्रदान करने के लिए देश के चुने हुए कवि जो आए हुए हैं वो अपने आप में एक विशेष पहचान रखते हैं। उनके शब्द सौंदर्य में एक अलग अल्हड़पन है। मैं इस अल्हड़पन को शुरुआत देने के लिए आमंत्रित करता हूं, जो कि सदाबहार रहने वाले मौसम की भांति हैं। नाम भी उनका कहीं ना कहीं उसको पर्यावृत करता है। आइए बुलाते हैं श्री बसंत शर्मा जी को गाजियाबाद से।
सतमोला कवियों की चौपाल को बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
आज मैं पांचवी बार यहाँ उपस्थित हो रहा हूँ।
जी सर।
विषय को ना ज़्यादा आगे बढ़ाते हुए मैं एक कविता बेटियों पे लिखूंगा। उसके संदर्भ में मैं आपको एक घटना बताना चाहता हूँ।
जी।
एक मेरे मित्र थे, उनके पुत्रियाँ थी चार।
हम्म।
पत्नी जब पांचवी बार गर्भवती हुई तो वो भी जब टेस्ट कराया वो भी पुत्री थी।
हम्म।
उन्होंने उसका एबॉर्शन करा दिया हॉस्पिटल में और मेरे को बोला कि इसको मैं मोदी नगर से बिलोंग करता हूँ कि मुराद नगर की नहर में फेंक आओ। मैं फेंक आया, बड़ी वेदना के साथ कह रहा हूँ। उसके बाद वो बच्ची, वो चेहरा हमेशा मेरी आंखों के सामने रहता था और उसी को सोचकर मैंने एक कविता लिखती है कि एक बेटी माँ से कह रही है कि तू मुझे जनने मत दीजिए। कविता। जननी जननी मोहे ना जनने दीजो, जननी मोहे ना जनने दीजो, मुझको जनने से पहले तू, मुझको जनने से पहले तू बात मेरी सुन लीजो, जननी मोहे ना जनने दीजो।
हम्म। हम्म। जी।
बेटा और बेटी दोनों ही, बेटा और बेटी दोनों ही एक वृक्ष के फल हैं, दोनों ही माँ बाप का देखो करते नाम उज्जवल है।
हम्म।
फिर बेटे के जन्म दिवस पर गाते लोग बधाई है, और बेटी के जन्म पे देखो क्यों होती रुसवाई है। इस अंतर का भेद बता कर, इस अंतर का भेद बता कर तब जनने को रीझो, जननी मोहे ना जनने दीजो, जननी जननी सारी दुनिया को हाँ मैं ही तो जनती हूँ, जननी सारी दुनिया को, हाँ मैं ही तो जनती हूँ, जननी नाम धरा कर जग में क्यों सबकी सुनती हूँ।
हम्म।
मेरे द्वारा जने गए जन, मेरे द्वारा जने गए जन, क्यों नहीं मेरी सुनते। अगर सुना होता जो मुझको ये किससे ना बनते। जो अपमान पिया है तूने, जो अपमान पिया है तूने, मुझे न पीने दीजो। जननी मोहिना जनने दीजो। और मैं क्या हूँ शायद तेरे को मालूम नहीं मुझको ही देते रहते हैं लोग दीक्षा और शिक्षा, पर मुझको ही क्यों हर बार देनी पड़ती अग्नि परीक्षा।
हम्म जी।
नहर नदी नालों में अक्सर क्यों पाई जाती हूँ, मुझको इस राम राज्य में भी ठुकराई जाती हूँ। युगों युगों से चली प्रथा पर, युगों युगों से चली प्रथा पर, कुछ विचार तो की जो जननी मोहिना जनने दीजो, जननी मोहिना जनने दीजो।
हम्म बहुत ही शानदार कविता आपकी। मैं समझता हूँ कि इस कविता के साथ तमाम संवेदनाएं जोड़ करके हम सब ने इसको गुना और सुना, और आपने शायद लिखा भी। लेकिन मैं एक बात इसमें जोड़ना चाहता हूँ कि भारतीय संस्कृति ने हमेशा नारियों का सम्मान किया था, किया है और करती रहेगी। हाँ, ये बात अलग है कि संक्रमण काल के दौरान हमें कहीं ना कहीं जब अपनी बेटियों को अपनी अस्मिता को जब बचाने में सक्षम नहीं हो पाते थे, तब कुछ ऐसे निर्णय लिए गए जो शायद है कि इस पूरे भारतवर्ष को कलंकित करने का काल रहा। लेकिन आज बड़े ही सुधार की दौर शुरू हो चुके हैं और अभी भी कुछ गुंजाइश है, हमें इस पर भी सुधार करना चाहिए। ज़्यादा कुछ ना कहते हुए अगले कवि के रूप में हमारे बीच में एक ऐसा छोटा भाई जिसका कि नाम है कपिल मिश्रा,
काशी।
और वो अपने आप को कपिल काशी के नाम से एक नई पहचान देने में प्रयासरत है। तो काशी की बात हुई तो अयोध्या की भी होनी चाहिए, क्योंकि काशी से पहले हम अयोध्या को सजा चुके हैं और बहुत ही जल्द एक भव्य और दिव्य हमें राम मंदिर मिलने वाला है। तो ये जो राम मंदिर है, ये एक दिन का परिणाम नहीं है, किसी एक तपस्या का परिणाम नहीं है, ये सतत साधनाओं का, कई बलिदानों का परिणाम है। तो कपिल से सुनते हैं कि उसने अपने शब्दों में इस बलिदान को कैसे संजोया है। आइए स्वागत करते हैं एक जोरदार तालियों से।
सबसे पहले तो मंच पर उपस्थित सभी विशिष्ट कवियों की उपस्थिति को प्रणाम करता हूँ।
हम्म, स्वागत है।
तत्पश्चात वाणी की अधिष्ठात्री देवी माता सरस्वती को प्रणाम करता हुआ, गौरी शंकर के लाडले गणों के देव भगवान गजानन की प्रणाम करता हुआ, मैं राम मंदिर पर अपनी लिखी हुई कविता आप सभी के सम्मुख उपस्थित करता हूँ, प्रस्तुत करता हूँ।
हम्म। हम्म। स्वागत है, स्वागत है।
<clears throat> कविता कुछ ऐसे है कि
हम्म।
बलिदान हमारा व्यर्थ नहीं, बलिदान हमारा व्यर्थ नहीं, ये बलिदानों का परिणाम है।
हम्म।
बलिदान हमारा व्यर्थ नहीं, ये बलिदानों का परिणाम है। आज अयोध्या की गलियों में गूंज रहा एक नाम है।
बहुत सुंदर
जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।
बहुत।
हाँ, ये धरा राम की धरा राम से, ये धरा राम की धरा राम से, राम से हिंदुस्तान है।
हम्म।
ये धरा राम की धरा राम से, राम से हिंदुस्तान है। आज अयोध्या की गलियों में गूंज रहा एक नाम है। जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।
हम्म।
आज असत्य की छाती पर हमने सत्य का झंडा गाड़ दिया।
हम्म।
आज असत्य की छाती पर हमने सत्य का झंडा गाड़ दिया।
हम्म, हम्म।
राम विरोधी जो भी थे उन सभी से पल्ला झाड़ लिया। राम विरोधी जो भी थे उन सभी से पल्ला झाड़ लिया।
मोदी में दिखे श्री राम हमें, मोदी में दिखे श्री राम हमें, योगी में दिखे हनुमान है।
बहुत सुंदर।
आज अयोध्या की गलियों में गूंज रहा एक नाम है, जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम। डंका बजा सनातन का, हम सत्य सनातन वाले हैं। काल से जो भी डरे नहीं, श्री राम मेरे रखवाले हैं।
हम्म
श्री राम की पावन रज से ही, श्री राम की पावन रज से ही नारी बनी पाषाण है।
वाह, बहुत सुंदर।
आज अयोध्या की गलियों में गूंज रहा एक नाम है, जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम। दिवस ये पावन आया है निज पुरखों के बलिदानों से, मंदिर आजाद करवाया है हमने बड़े ही शानों से।
हम्म
सीता रसोई सीता बोले, तालियां चाहता हूं।
हम्म
सीता रसोई सीता बोले, सरयू बोले श्री राम है।
हम्म बहुत सुंदर।
सीता रसोई सीता बोले, सरयू बोले श्री राम है।
हम्म
आज अयोध्या की गलियों में गूंज रहा एक नाम है, जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम।
हम्म
ये कविता की आखिरी पंक्ति।
हम्म
<clears throat> कि झुकने न दिया भगवा जिसने, झुकने न दिया भगवा जिसने, हम उसका नमक चुकाएंगे।
हम्म हम्म
इतने नमक हराम नहीं हो सकते।
जी।
झुकने न दिया भगवा जिसने, हम उसका नमक चुकाएंगे। सौगंध राम की हमको है, हम भगवा ही लहराएंगे।
हम्म
सौगंध राम की हमको है, हम भगवा ही लहराएंगे। अपने तो केवल दो मालिक, अपने तो केवल दो मालिक, एक मारुति दूजा राम है। अपने तो केवल दो मालिक, एक मारुति दूजा राम है। आज अयोध्या की गलियों में गूंज रहा एक नाम है, जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम।
हम्म हम्म
बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत शानदार कपिल, तुमने जिस नाम के विषय वस्तु को आज चुना हुआ है कवियों के लिए और कविता के लिए मैथिली शरण जी ने राम के विषय से संबंधित सिर्फ इतनी ही बात कही है, राम तुम्हारा चरित स्वयं एक काव्य है और कोई कवि हो जाए सहज संभाव्य है। उसी राम की महिमा का वर्णन करते हुए गोस्वामी तुलसीदास जी आजीवन के लिए अमर हो गए। तो आइए राम के काज में जिसने भी बलिदान किया उनको नमन करते हुए आगे बढ़ते हैं। आइए ऐसे ही गीतों कविताओं को लिखने वाली एक ऐसी अभिनेत्री जिनका नाम है चंद्रकांता शिवाल, दिल्ली से हम सबके बीच में पधारी हुई हैं। आइए स्वागत करते हैं उनका जोरदार तालियों से।
मैं चंद्रकांता सिवाल दिल्ली से, दिल्ली प्रांतीय रैगर पंचायत पूर्व उप प्रधान। आप सभी Sadhna TV के दर्शकों का मेरा सादर प्रणाम, स्वागत। और सीधा सीधा अपनी कविता माँ को समर्पित मेरे भाव विशेष।
जी स्वागत है। हम्म।
केसर की क्यारी सी,
हम्म हम्म।
केसर की क्यारी सी, जोड़ती है सबको मासूम नित सौरभ सी, जोड़ती है सबको मासूम नित सौरभ सी।
जी। हम्म हम्म।
और माँ को ये भाव विशेष।
जी।
ये माई कहती है,
हम्म हम्म।
ये माई कहती है, धारा जीवन की जो नदिया बहती है, धारा जीवन की जो नदिया बहती है।
हम्म हम्म। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
और माँ का प्रेम अमोल है, नहीं दिवस का चाव, माँ का प्रेम अमोल है, नहीं दिवस का चाव,
हम्म।
माँ की अंगुली थाम के चलते नन्हे पाँव, चलते नन्हे पाँव।
हम्म हम्म। बहुत सुंदर।
और नारी के सम्मान में, घर घर होना चाहिए नारी का सम्मान, घर घर होना चाहिए नारी का सम्मान। सच्चे अर्थों में यही है सुख की पहचान, है सुख की पहचान।
हम्म।
और नारी का सम्मान सब देवों में सबसे बड़ा है।
जी।
नारी तू नारायणी, नारी तुम ही वेद, नारी तू नारायणी, नारी तुम ही वेद। सुप्त हृदय में स्वामिनी भरती हो संवेद, भरती हो संवेद। बेटियों के सम्मान में भाव विशेष।
जी।
सरगम जैसी गीत सी वाणी का अनुराग, सरगम जैसी गीत सी वाणी का अनुराग, बेटा मिलता भाग से बेटी मिले सौभाग, बेटी मिले सौभाग।
हम्म।
और एक गजल।
कट जाएगी।
इश्क की वो रवायत निभाता रहा, तश्नगी मेरे दिल की बढ़ाता रहा। इश्क की वो रवायत निभाता रहा, तश्नगी मेरे दिल की बढ़ाता रहा। हर कदम पर गिरे ठोकरें भी लगी, हर कदम पर गिरे ठोकरें भी लगी, हर कदम पर गिरे ठोकरें भी लगी, वो मुझे हर कदम पे उठाता रहा। जिंदगी ने कभी जब रुलाया मुझे, ज़िंदगी ने कभी जब रुलाया मुझे, ज़िंदगी ने कभी जब रुलाया मुझे, हम नवा वो मुझे फिर हंसाता रहा। और शेर देखिएगा कि दर्द दर्द कितना था दिल में मगर देखिए, दर्द कितना था दिल में मगर देखिए, दर्द कितना था दिल में मगर देखिए, वो बहारों का मौसम सजाता रहा।
हम्म।
और शेर देखिएगा, हसरतों की सजी महफिलें जब कभी, हसरतों की सजी महफिलें जब कभी, हसरतों की सजी महफिलें जब कभी, वो सहरा को गुलशन बनाता रहा। और गज़ल का मक्ता पेश खिदमत है। जब चली गर्दिशों की चंद्रेश हवा, जब चली गर्दिशों की चंद्रेश हवा, जब चली गर्दिशों की चंद्रेश हवा, वो दुआओं में सर को झुकाता रहा, वो दुआओं में सर को झुकाता रहा।
बहुत ही शानदार गज़ल रही आपकी और आपके दोहों ने आज एक नई ऊंचाई को छुआ है इस काव्य संध्या में।
बहुत बहुत धन्यवाद।
भारतीय संस्कृति में कहीं ना कहीं जो बहुत महत्वपूर्ण रहे हैं वह रहे हैं वेद, पुराण, उपनिषद। और ऐसे ही संस्कृति संस्कारशील परिवारों से जब नाम लेकर के आई तो वेद प्रकाश फुंदड़ी जी को मैं आमंत्रित करता हूं आप सबकी जोरदार तालियों से।
धन्यवाद प्रशांत जी। प्रथम बार सतमोला कवियों के मंच पर आया हूँ।
हम्म
सतमोला कवियों की चौपाल, इस दिन tv, साधना, हर खबर के सभी दर्शकों को मेरा नमन, अभिनंदन।
हम्म जी।
चार पंक्तियां अपनी पहचान की कि शास्त्र सब पढ़ लिए, शून्य चिंतन रहा।
हम्म
शास्त्र सब पढ़ लिए, शून्य चिंतन रहा। मंत्र सब मथ लिए, मौन मंथन रहा।
हम्म जी।
ज्ञान गंगा में गोता लगा कर भी मैं जान पाया न किंचन अकिंचन रहा।
हम्म हम्म। वाह।
धन्यवाद। मेरी जो गज़ल की शुरुआत है एक मुक्तक से होती है देश के बारे में, जैसा आज का देश जैसा चल रहा है, नया भारत।
जी। अता फरमाइए। जी जी। हाँ हाँ।
जन्म इस मिट्टी में जिसका भी वो महरम निकलता है।
हम्म हम्म, स्वर स्वर क्या कहने।
महरम महरम कहते हैं ज्ञानी, सर्वज्ञ, मर्मज्ञ, गूढ़ रहस्य को जानने वाले को।
हम्म हम्म।
उसी से मिलता जुलता शब्द है मरहम, जो हम सभी जानते हैं औषधि है।
हम्म
ज्ञान मन को धोता है और औषधि तन को धोती है।
हम्म बहुत सुंदर।
मैं पंक्तियां फिर से देता हूं कि जन्म इस मिट्टी में जिसका भी वो महरम निकलता है, मरण हो जाए तो बन औषधि मरहम निकलता है।
हम्म हम्म। वाह।
ऐसी हमारी मिट्टी, हमारे देश की मिट्टी।
हम्म।
विभो माँ भारती की हर जुबां से, कोटिशः मुख से, हृदय से रोम रोमों से यही हरदम निकलता है।
हम्म। क्या बात है,
क्या सदा सनातन सदा पुरातन ये मेरा भारत बदल रहा है।
क्या बात है, वाह।
सदा सनातन सदा पुरातन ये मेरा भारत बदल रहा है। है छट रहे काले काले बादल, है छट रहे काले काले बादल, अज्ञान तम से निकल रहा है।
बादल, आहा आहा हा हा,
सदा सनातन सदा पुरातन ये मेरा भारत बदल रहा है।
बहुत सुंदर।
बदल रही रुख हवाएं अपना, स्वच्छंद पुरवाई बह रही है।
हम्म हम्म
बदल रही रुख हवाएं अपना, स्वच्छंद पुरवाई बह रही है। हुई है पछुआ हवाएं धूमिल, हुई है पछुआ हवाएं धूमिल, ये राष्ट्र फिर से संभल रहा है।
आहा जी, संभल रहा है, आहा
सदा सनातन सदा पुरातन ये मेरा भारत बदल रहा है।
बहुत सुंदर।
ये संक्रमण का है दौर इसमें, ये संक्रमण का है दौर इसमें, इस ओर मानव उस छोर दानव, समुद्र मंथन है चल रहा कहीं, समुद्र मंथन है चल रहा कहीं, सुधा कहीं विष निकल रहा है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। वाह। क्या ये है, क्या बात है।
सदा सनातन सदा पुरातन, ये मेरा भारत बदल रहा है। और ये शताधिक शेरों अशेरों बब्बर शेरों से सुसज्जित यह संबलित यह मेरी गज़ल, इसके केवल मैं एक और शेर देता हूँ जी।
हाँ स्वा, स्वागत है।
नवीन निर्माण हो रहे हैं, पुराण सब प्राण हो रहे हैं, नवीन निर्माण हो रहे हैं, पुराण सब प्राण हो रहे हैं।
हाँ हाँ। क्या बात है।
वो भूल कुछ जो हुई विगत में, वो भूल कुछ जो हुई विगत में, सुधार उनका ही चल रहा है।
हम्म हम्म। भी चल रहा है। आय हाय।
सदा सनातन सदा पुरातन, ये मेरा भारत बदल रहा है।
वाह।
है छट रहे काले काले बादल, है छट रहे काले काले बादल, अज्ञान तम में अज्ञान तम से निकल रहा है।
निकल रहा है।
सदा सनातन सदा पुरातन, ये मेरा भारत बदल रहा है।
बहुत शानदार।
धन्यवाद।
मैं समझता हूं कि इस काव्य पाठ के बाद में किसी भी तरीके के ज्ञान को देने की आवश्यकता नहीं रह जाती है। अब समय हो चुका है एक ऐसे नवांकुर को बुलाने का जो एक ऐसे शहर से आता है जिसमें कोई भी मात्रा नहीं होती है। तो उसने कहा जब हमारे शहर में मात्रा नहीं, हमारे नाम में मात्रा नहीं है, तो हम ओझ पढ़ेंगे ताकि वजन रहे हमारा। तो बुलाना चाहते हैं हलधर, जो कि पधारे हैं अलवर। अलवर के हलधर को जोरदार तालियों से।
धन्यवाद। आप सभी के हृदय में विराजमान अपने इष्ट को मेरा प्रणाम।
हम्म, क्या बात,
संसार में जिस तत्व की सर्वकालिक सत्ता है वो तत्व है शब्द।
जल्दी करना। हम्म हम्म
उसी शब्द से अर्थ निकलता है, उसी से भाव बनते हैं और उसी से विचार, और वही विचार संसार में जितनी भी क्रांति है उसका जनक है।
हम्म शुरू करो क्रांति।
तो एक इष्ट वंदना।
बसे हर शब्द में है राम, बसे हर शब्द में है राम जिनका अर्थ है सीता, बसे हर शब्द में है राम जिनका अर्थ है सीता, हृदय में भाव बन बसता उसी का नाम है कविता।
हम्म। हम्म। क्या बात है। हम्म हम्म।
बसे हर शब्द में है राम जिनका अर्थ है सीता, हृदय में भाव बन बसता उसी का नाम है कविता।
हम्म।
स्वयं हनुमान जी, स्वयं हनुमान जी रसराज, स्वयं हनुमान जी रसराज भरते हर्ष नवरस जित, यही साहित्य की है साधना जो लाद देती नित, यही साहित्य की है साधना जो लाद देती नित।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। कब तक?
अगर हम स्वतंत्रता की बात करें तो स्वतंत्रता के अंतर्गत बहुत से वीरों ने अपनी बलिदान दिया।
जल्दी। हम्म।
तो किसी भी चीज़ के बहुत सारे साधन संसाधन हो सकते हैं, लेकिन किसी भी साध्य का एक ही साधन होता है और इस स्वतंत्रता का साधन था बलिदान।
हम्म।
फिजा में गूंजती पदचाप और बंदूक की गोली, फिजा में गूंजती पदचाप और बंदूक की गोली, छपी है आज भी हर भीत पर गहरी सी रंगोली, छपी है आज भी हर भीत पर गहरी सी रंगोली, न जाने कितने ऐसे बाग जलिया से जले होंगे, न जाने कितने ऐसे बाग जलिया से जले होंगे, भ्रम को छोड़ दो गोरे की चरखे से भगे होंगे, भ्रम को छोड़ दो गोरे से, से की चरखे से भगे होंगे।
हम्म। हम्म हम्म। आहा। हम्म।
एक कविता सावरकर जी के ऊपर है, तो सूर्य सा भीषण जिनका तेज, सूर्य सा भीषण जिनका तेज ओज में तपते थे अंग्रेज, सूर्य सा भीषण जिनका तेज ओज में तपते थे अंग्रेज, साथ में तीक्ष्ण कलम की धार, साथ में तीक्ष्ण कलम की धार, थे जो साहस से भरमार, साथ में तीक्ष्ण कलम की धार, थे जो साहस से भरमार, राष्ट्र को अर्पित किया शरीर, कोहलू जुतकर हुए ना वीर, राष्ट्र को अर्पित किया शरीर, कोहलू जुतकर हुए ना पीर भीर, जेल में सही अनेकों पीर, धन्य सावरकर हे वीर, जेल में सही अनेकों पीर, धन्य सावरकर हे वीर।
हम्म। हम्म। आय हाय। हम्म हम्म।
काल के माथे रख कर पैर, काल के माथे रख कर पैर, समंदर को भी जावे तैर, काल के माथे रख कर पैर, समंदर को भी जावे तैर, स्वप्न था जिनका केवल एक हिंदुमय होवे पूरा देश, स्वप्न था जिनका केवल एक हिंदुमय होवे पूरा देश।
हम्म।
आज तक जिनका ऐसा खौफ, आज तक जिनका ऐसा रोब नाम सुन गद्दारों में खौफ, आज तक जिनका ऐसा रोब नाम सुन गद्दारों में खौफ, भय से होते सकल अधीर, धन्य सावरकर हे वीर, भय से होते सकल अधीर, धन्य सावरकर हे वीर।
हम्म हम्म।
भीष्म सा शौर्य, भीष्म सा शौर्य बुद्धि बलशील, भीष्म सा शौर्य बुद्धि बलशील, राजनीति में अति प्रवीण, भीष्म सा शौर्य बुद्धि बलशील, राजनीति में अति प्रवीण, जिनकी पुस्तक जेल दीवार, उस पर लिखते जीवन सार, जिनकी पुस्तक जेल दीवार, उस पर लिखते जीवन सार, अटल था जिनका स्वाभिमान, इच्छा मृत्यु लिए बलिदान, अट, अटल था जिनका स्वाभिमान, इच्छा मृत्यु लिए वरदान।
हम्म। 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 क्या बात है, वाह। हम्म।
जय हो नमन तुम्हें हे वीर, जय हो नमन तुम्हें हे धीर, धन्य सावरकर हे वीर, जय हो नमन तुम्हें हे धीर, धन्य सावरकर हे वीर।
बहुत ही शानदार कविता हलधर तुमने पढ़ी और मैं समझता हूँ कि तुम्हारे जैसे युवाओं ने जो इस तरीके की कविताओं को लिखने का संकल्प लिया हुआ है, ये कहीं ना कहीं अपने आप में एक राष्ट्र सेवा है।
धन्यवाद।
मैं इन्हीं संवेदनाओं के साथ में अगले कवि के रूप में मैं जुड़ना चाहता हूँ दिल्ली से पधारे हुए रघुवर आनंद जी से। आइए स्वागत करते हैं एक जोरदार तालियों से।
सतमोला कवियों की चौपाल को बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं अपनी गज़ल पढ़ने जा रहा हूँ संयुक्त परिवार पर।
हम्म हम्म स्वागत है।
तो संयुक्त परिवार हमारे भारतीय संस्कृति का प्रमुख आधार रहा है, अभी भी है, लेकिन विभिन्न सामाजिक आर्थिक दबाव में उसमें बहुत सारे विघटन के तत्व आए हैं और उन विघटन की वजह से क्या असर पड़ता है और क्या असर पड़ा है उसको कहने की कोशिश क्रमशः करता हूँ
हम्म हम्म जी। हम्म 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 स्वागत स्वागत।
कि घर वालों ने आपस में जब बातें करना छोड़ दिया,
हम्म
घर वालों ने आपस में जब बातें करना छोड़ दिया, मिट्ठू ने भी राम राम की टेर पकड़ना छोड़ दिया।
वाह, बहुत सुंदर।
घर वालों ने आपस में जब बातें करना छोड़ दिया, मिट्ठू ने भी राम राम की टेर पकड़ना छोड़ दिया।
हम्म हम्म
और संबोधन में पहले जैसा अपनापन अब नहीं रहा।
हम्म हम्म हम्म
संबोधन में पहले जैसा अपनापन अब नहीं रहा। ए भैया, ए भाभी, ए बाबूजी कहना छोड़ दिया।
हम्म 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 बहुत सुंदर।
और अपने अपने सपने पूरे करने को सब दौड़ रहे।
हम्म
अपने अपने सपने पूरे करने को सब दौड़ रहे, अपनों की खातिर दम भर भी जरा ठहरना छोड़ दिया।
हम्म बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
अपनों की खातिर दम भर भी जरा ठहरना छोड़ दिया। और विभिन्न रिश्तों पे क्या असर पड़ता है क्रमशः ले चलता हूँ कि मची महाभारत जब घर में, मची महाभारत जब घर में, तब कैसी पोथी पूजा।
हम्म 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 हम्म
मची महाभारत जब घर में, तब कैसी पोथी पूजा। बाबा ने भी रामायण अब मन से पढ़ना छोड़ दिया। बाबा ने भी रामायण अब मन से पढ़ना छोड़ दिया। और बच्चे भी अब सहमे सहमे अपने कमरे में सोते।
हम्म
बच्चे भी अब सहमे सहमे अपने कमरे में सोते, दादी की परियों ने भी अब छत पे उतरना छोड़ दिया।
वाह।
दादी की परियों ने भी अब छत पे उतरना छोड़ दिया और आना जाना खाना पीना हाल चाल सब छूटा तो।
हम्म हम्म।
बहुत अच्छे।
आना जाना खाना पीना हाल चाल सब छूटा तो हार पाछ के अम्मा ने भी काग उचरना छोड़ दिया।
वाह वाह
वाह, उतरने का जवाब।
हार पाछ के अम्मा ने भी काग उचरना छोड़ दिया।
वाह।
और घर के मुखिया की क्या हालत होती है उसके दर्द को इस शेर में कहता हूँ कि कोई जब सुनता ही नहीं है, कोई जब सुनता ही नहीं है उनकी कोई बात यहाँ, कोई जब सुनता ही नहीं है उनकी कोई बात यहाँ, बाबूजी ने भी अपनी हर बात पे अड़ना छोड़ दिया।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म।
बाबूजी ने भी अपनी हर बात पे अड़ना छोड़ दिया। घर वालों ने आपस में जब बातें करना छोड़ दिया।
बहुत अच्छी।
बहुत सुंदर।
अब मैं सीधे सीधे हम प्रारंभ करेंगे संदीप मारवा जी से। संदीप मारवा जी आज पहली बार आए हमारे इस Sadhna TV के परिसर में, सतमोला कवियों की चौपाल में। मैं बात कर रहा था संदीप जी की। संदीप जी हर क्षेत्र में जो भी क्षेत्र पकड़ा वो पुरोधा शब्द एक होता है कि उसको उस ढंग से अर्जुन की आंख की तरह उस पर केंद्रित होकर के कार्य किया। आज स्थिति यह है कि आज जो नोएडा है आज अंतर्राष्ट्रीय फलक पर छाया हुआ है। हर कोई नोएडा का निवासी बन करके अपने को गौरव प्राप्त करता है। जैसे पंडित सुरेश नीरव जी गाजियाबाद में 20-25 वर्ष तक रहे और वो उसको गांव की तरह ही देखते रहे, लेकिन जब वो नोएडा में आए, ग्रेटर नोएडा में आए, तो आज वो अपने आप को उसका ओरा अलग देख करके आज वो काफ़ी आनंद महसूस करते हैं। तो उसका कारण कहीं ना कहीं मूल में जाता है तो संदीप जी का जाता है कि यहाँ फिल्म सिटी स्थापित की। और कभी जब नोएडा लोग आते थे तो लोग बड़ा अचंभा महसूस करते थे क्या होगा, लेकिन आज जो दिल्ली एनसीआर में जो गुड़गांवा नोएडा का स्थान है वो हमें विदेश की एक परिकल्पना साकार करने वाला जैसा बनता है।
आज जिसने फिल्म और साहित्य में इतना अनु आ, क्या नाम, इतना उसमें अपना उसने अवदान दिया, मैं ऐसे शख्सियत से कुछ बातें मैं करूंगा, उनकी हम ब्लेसिंग मिलेंगे। सबसे पहले संदीप जी, मैं ये जानना चाहूँगा कि आपने ये जो फिल्म सिटी की स्थापना कब और कैसे की?
जी, दो लाइनों से शुरू करता हूँ कि रास्तों की दिलकशी अपनी जगह, चलने वालों की भी मर्जी चाहिए।
आहा, आहा,
यूं तो महफिल में हम पढ़ते रहे, सुनने वालों की भी मर्जी चाहिए।
आहा,
लाख आंसू इश्क भी रोए तो क्या, आसमानों की भी मर्जी चाहिए।
हाँ, आहा, वाह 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 वाह।
1986 दिसंबर का वक्त था जहां जब मेरे दिल में ये ख्याल आया कि यहाँ एक उत्तर भारत में फिल्म सिटी होनी चाहिए, क्योंकि मैं मुंबई से होके वापस आ चुका था और उन तमाम हालातों से गुज़र चुका था जो शायद मैं कभी गुज़रना नहीं चाहता था। तो एक एक ज़िद थी कि हाँ कुछ होना चाहिए। 1986 में मैंने ये एप्लीकेशन दी थी जिसे कोई लेके राज़ी नहीं था पहले, लेकिन ये मेरा सौभाग्य अच्छा था कि नोएडा चेयरमैन ने इस एप्लीकेशन को एक्सेप्ट किया, इसकी पूरी डिटेलिंग मैंने दी और उन्नीस सौ सतासी में पूरे एक साल के बाद दिसंबर उन्नीस सौ सतासी में ये प्रोजेक्ट पास हुआ फिल्म सिटी का।
हम्म हम्म हम्म
उन्नीस सौ अट्ठासी में अलॉटमेंट हुई। तीन साल का वक्त सरकार ने हमें दिया स्टूडियो बनाने का और प्रोडक्शन में आने का, और 10 मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे को हम लोगों ने उत्तर भारत का पहला फिल्म स्टूडियो मारवा स्टूडियो के नाम से शुरू कर दिया।
हम्म, बहुत अच्छा।
एक लंबी दौड़ थी, एक साल की परसुएशन थी, बहुत सारे कागज़ जमा कराने थे, बहुत सारे यकीन दिलाने थे और माइंड सेट तैयार करना था जो यहाँ पर नहीं मौजूद था, क्योंकि फिल्म का एक भी परसेंट माहौल नहीं था।
हम्म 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 हम्म,
तो मुझे लगा कि ये सारी तकलीफ़ें अगर मैं बर्दाश्त कर सकता हूँ तो फिल्म सिटी भी आ सकती है। और फिर उसके बाद नो लुकिंग बैक। उन्नीस सौ इक्यानवे में जब पहला स्टूडियो आया, उसके बाद हम लोग पहले छः थे, फिर बारह थे और आज कुल मिलाकर सोलह स्टूडियो हैं। और नोएडा फिल्म सिटी जो है वो उत्तर भारत की नहीं, देश ही की नहीं, बल्कि दुनिया की इस वक्त सबसे तेज दौड़ती हुई फिल्म सिटी बन चुकी है।
बिल्कुल। एक संदीप जी, मैं आपसे और प्रश्न चा, करना चाहता हूँ कि जैसा कि हमें जानकारी है कि ये एक नंबर कम नहीं होता, तीन हज़ार से अधिक फिल्मों का निर्माण करना और लगभग इतने ही आ, फिल्म कलाकारों को तैयार करना, ये अपने आप में कीर्तिमान है। एक होता है कि जैसे मैं कवि हूँ, मैं कविता पाठ करके चला गया, ख़त्म। लेकिन एक होता है पालक बनना, जो नए बच्चे होते हैं वो बालक और पालक का रिश्ता आपने कैसे निभाया?
देखिए, सबसे पहले तो क्योंकि मुझे स्टूडियो स्टैब्लिश करना था तो हम लोगों ने जान लड़ा दी। दो साल हम लोगों ने सर उठा के नहीं देखा। और मैं कट शॉर्ट करूं तो आज तीस सालों में हम लोग ने मारवा स्टूडियो से तकरीबन साढ़े चार हज़ार टेलीविज़न प्रोग्राम, पचास से भी ज़्यादा चैनल के लिए, करीब 125 फीचर फिल्मों के साथ हम लोग जुड़े, पाँच हज़ार ट्रेनिंग फिल्मों का निर्माण हुआ और तीन हज़ार तीन सौ शॉर्ट फिल्में बनाकर हमने अंतर्राष्ट्रीय रिकॉर्ड कायम किया।
हम्म। ओहो।
और हकीकत तो ये कि बहुत पेशेंस चाहिए और फिल्म बन, बनाते वक्त सिर्फ पैसा ही नहीं बल्कि इसके साथ जो फिल्म बनाने की कला है वो आना बहुत ज़रूरी था।
हम्म हम्म। हम्म
और शायद यही वजह थी कि हम लोगों ने उन्नीस सौ तिरानवे में ये तय कर लिया कि हम लोग एक इंस्टीट्यूशन खोलेंगे तभी फिल्म सिटी आगे बढ़ेगी, वरना भवन तो तैयार होते चले जा रहे थे लेकिन काम करने वाले लोग बहुत कम थे यहाँ पर।
हम्म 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 हम्म
तो उन्नीस सौ तिरानवे में हम लोगों ने Asian Academy of Film and Television के नाम से पहला इंस्टीट्यूशन तैयार किया।
हम्म
चालीस स्टूडेंट, चार कोर्सेज।
हम्म हम्म
वो और बात है कि आज आठ हज़ार स्टूडेंट और अस्सी कोर्सेज हैं और तकरीबन तीस हज़ार बच्चा यहाँ से एक सौ पैंतालीस मुल्कों से जो हमारे पास पढ़ने के लिए आया वो आज कामयाब है और आज
हम्म हम्म
वाह वाह,
फिल्म, टेलीविज़न और मीडिया इंडस्ट्री के अंदर बेहतरीन और खूबसूरत काम कर रहा है।
हाँ
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
और परसुएशन कंटिन्यूस, देखिए ये पैशन तो होना बहुत ज़रूरी था।
हम्म हम्म हम्म
एक स्टूडियो चलाने का पैशन, एक एक अच्छा इंस्टीट्यूशन चलाने का पैशन जो है वो अगर नहीं होगा तो आप एक कामयाब संस्थान भी नहीं चला सकते।
हम्म
आज ये कहते हुए हर्ष होता है कि ए एफ टी जो है वो दुनिया के दस सबसे बड़े फिल्म स्कूलों में इसका नाम आता है और तकरीबन सत्ताईस मुल्कों में ए ए एफ टी जो है वो केस स्टडी है, you C L A में केस स्टडी है।
हम्म हम्म
जो हमारी आज नई एजुकेशन पॉलिसी बनी है चौंतीस साल के बाद, उसमें भी ए एफ टी एक केस स्टडी है।
हम्म हम्म
तो एक नए संस्थान, एक बुटीक संस्थान से लेकर और उसे एक दर्जा देना यूनिवर्सिटी का, ये अपने आप में एक बड़ी लंबी दौड़ थी।
हम्म
और मैं अकेला नहीं था, लेकिन मेरे साथ बहुत सारे संगी साथी थे, पढ़े लिखे, इंटेलिजेंट, एक्सपीरियंस इंडस्ट्री के लोग जुड़े और लोगों ने अपने बेहतरीन और मजबूत एक्सपीरियंस को बच्चों के साथ बांटा।
हम्म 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 आपका मुझे और जानकारी मिली कि आपका लिटरेचर के प्रति, साहित्य के प्रति बहुत ही समर्पण है। आप लिट फेस्ट करते आ रहे हैं और मैं ये जानना चाहूँगा कि आप जो लिट फेस्ट किया और आपकी मुझे पूनम, डॉक्टर पूनम माटे जी ने बताया, आपकी अभी एक पुस्तक भी आई है और उस पुस्तक के बारे में बात करेंगे और साथ ही लिट फेस्ट की ये आपको परिकल्पना कैसे सूझी, क्योंकि मुझे जहाँ तक ध्यान है तो लिट लिट फेस्ट मैंने दो जगह सुनी, एक तो जयपुर या फिर आपका, और आज तो लिट फेस्ट की बाढ़ आ गई है, आप साहित्य इंडिया टुडे वाले भी करते हैं, लेकिन प्रारंभ अगर मैं देखता हूँ तो जयपुर जयपुर लिट फेस्ट एक आपका, तो ऐसा इसके बारे में आपको कैसे सूझा?
देखिए, फिल्मों को और लिटरेचर को आप अलग नहीं कर सकते, क्योंकि जितनी जो फिल्में हैं वो कहानियों पे ही तो आधारित हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो वो वहाँ से कहानी शुरू होती है। और जबकि हम लोग अभी तीस साल से पढ़ा रहे हैं, लेकिन पिछले सोलह साल से हम फिल्म फेस्टिवल कर रहे हैं।
हम्म हम्म
और जब फिल्म फेस्टिवल कर रहे थे तो वहीं से उसमें एक सेगमेंट हुआ करता था लिटरेचर एंड सिनेमा।
हम्म
उस सेगमेंट को मैंने कहा कि ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है, तो इस सेगमेंट को हम यहाँ तो करेंगे ही, लेकिन यहाँ से एक फेस्टिवल तैयार हुआ।
हम्म
दिमाग में हमारे ये सुझाव आया और हम लोगों ने इसको लिटरेचर फेस्टिवल का रूप दिया। आज कहते हुए मुझे बड़ी खुशी है कि 10 साल से हम लोग लिटरेचर फेस्टिवल अब कर रहे हैं और जो देश ही नहीं बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर के ऊपर कामयाब हुआ है।
हम्म हम्म हम्म
पिछले लिटरेचर फेस्टिवल में तकरीबन एक सौ पैंसठ राइटर्स और कवियों ने भाग लिया। तीन दिन का ये फेस्टिवल होता है, तकरीबन बावन इवेंट होते हैं तीन दिन के अंदर और करीब बीस हज़ार लोगों की हमें फुटफॉल मिली तीन दिन के अंदर और करीब सत्तर देशों ने भाग लिया।
हम्म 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 हम्म
तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी तो स्कोप और है।
हम्म
मैं नहीं कहता कि हम लोग किसी एक बहुत ऊंचे मकाम पर पहुंच गए, लेकिन ये ज़रूर तसल्ली है कि उत्तर भारत का ये अब दूसरा सबसे बड़ा फेस्टिवल है जयपुर के बाद, और मुझे लगता है आने वाले दिनों में ये जयपुर से भी आगे निकल जाएगा।
हम्म मुझे आपकी पुस्तक के बारे में जानना चाहता था।
हकीकत तो ये है कि मेरे पे तकरीबन पांच पुस्तकें लिखी जा चुकी हैं, तो मुझे वहीं से प्रभावित हुआ मैं, मैंने कहा मुझे भी कुछ लिखना चाहिए।
हम्म हम्म
तो मैंने अभी जो पहली पुस्तक तैयार की है वो आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी पे तैयार की है और ये पुस्तक के अंदर है एट इयर्स ऑफ मोदी सरकार, जो आठ साल के अंदर हम लोगों ने इस देश में काम किया है, जो सारी दुनिया जिसकी तारीफ़ कर रही है, उस सारे काम को मैंने इन पेजों में कंडेंस करके लिखा है।
हम्म हम्म
और इसका जो विमोचन हुआ था, ये पहली किताब है जो 21 सालों में, तो मोदी जी पे तो बहुत सारी किताबें लिखी जा चुकी हैं, लेकिन ये पहली किताब है जो ब्रिटिश पार्लियामेंट के अंदर हाउस ऑफ लॉर्ड में रिलीज रिलीज होती है।
हम्म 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 अरे वाह। हाँ,
और एक सिंगल किताब ने ब्रिटिश ब्रिटिशर पार्लियामेंटेरियंस की, उनके जो पार्लियामेंटेरियन हैं, उनके पूरे माइंडसेट को चेंज कर दिया।
हम्म
और वहाँ पर जब लोगों ने इस किताब को देखा और जब उन्होंने ये काम देखा कि इन आठ सालों में इतना काम हिंदुस्तान में हुआ है, तो उन लोगों का जो टोटल देश के प्रति परसेप्शन थी वो बदल गई, वो सोच बदल गई कि वो, क्योंकि वो उनको लोगों को गलत इन्फॉर्मेशन मिलती है और गलत खबरें खबरें छपती हैं।
हम्म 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 हम्म
तो ये किताब जो है उन पे हावी हो गई और इसने उन लोगों की सोच बदली।
हम्म
इसकी मुझे सबसे ज़्यादा खुशी है।
आ, संदीप जी, एक चीज़ और कि आप क्योंकि आप भी साहित्य के कार्यक्रम में आए हैं, कविता के कार्यक्रम में आए हैं, सतमोला कवियों की चौपाल के बारे में हम आपकी हृदय से शुभकामना चाहते हैं, कृपया दो शब्द इस पर भी बोलें।
मैं सतमोला कवियों की चौपाल पहले इस पूरे कार्यक्रम को तहे दिल से बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ, Sadhna TV को बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ कि आप लोगों ने एक कमाल करके दिखाया है। पंद्रह साल से ये कार्यक्रम चल रहा है, बीस वर्ष बीस वर्षों से ये कार्यक्रम चल रहा है।
बीस बीस वर्ष बीस वर्ष।
800 से भी ज़्यादा एपिसोड आप लोग इसके तैयार कर चुके हैं। पंद्रह हज़ार से भी ज़्यादा कवियों को इस मंच पर आपने निमंत्रित किया है और मैं समझता हूँ कि इसमें से तकरीबन हज़ार तो ऐसे कवि हैं जिन्होंने देश भर और दुनिया भर में अपना झंडा गाड़ दिया है और शायद उनकी शुरुआत इसी मंच से हुई थी।
हम्म हम्म।
तो ये अपने आप में एक बड़ा भव्य कार्यक्रम है जो आप साहित्य के प्रति कर रहे हैं। मैं इसके लिए सभी लोगों को तहे दिल से बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ। मैं समझता हूँ कि ये कार्यक्रम लगातार चलना चाहिए और मैं आज अपने आप को सौभाग्यशाली समझ रहा हूँ कि मैं भी आज इस कार्यक्रम में जुड़ गया हूँ।
ये तो हमारा भी, ये हमारा सौभाग्य है। मुझे बड़ा, मुझे संदीप जी, मुझे ये हम सबका परम सौभाग्य है कि एक हमारे कार्यक्रम की प्रतिबद्धता होती है कि हम जब साहित्य के, कविता के क्षेत्र में हम किसी विशिष्ट अतिथि को बुलाते हैं, उसका विगत साहित्यिक होता है, चाहे वो कोई राजनेता हो, पूर्व केंद्रीय मंत्री हो, केंद्रीय मंत्री हो, वो कहीं ना कहीं उनका साहित्य से होता है, वो इस शो पर आकर के अपना आशीर्वाद देते हैं। और ये आप उस कसौटी खुद हमारे लिए कसौटी बने कि जैसे आपने कहा फिल्म और साहित्य का एक अंतर संबंध है। एक फिल्म फेस्टिवल से जुड़ी हुई एक मुझे प्रसंग याद आ गया कि फिल्म फेस्टिवल में जब सिलेक्शन कमेटी होती है उसमें एक फिल्म रिजेक्ट कर दी गई, वो टेक्निकल बेस पे की गई कि भाई इसका कैमरा वर्क ठीक नहीं है, इसमें डायरेक्शन ठीक नहीं है, एडिटिंग ठीक नहीं है। तो मेरा ये उसमें मत था कि भाई इसकी जो स्टोरी लाइन है ना बड़ी ज़बरदस्त है। तो उन्होंने कहा अभी अगर आप प्रवीण जी आप स्टोरी लाइन देख रहे हो तो आप तो फिर आपको एक साहित्य के किसी कमेटी में होना चाहिए, आप इसमें क्यों क्या, क्या काम कर रहे हैं? मैंने भाई नहीं, आप प्रेमचंद को, अमृता प्रीतम को, इनको कैसे इग्नोर कर दोगे?
बिल्कुल।
चित्रलेखा फिल्म का जो थी स्टोरी लाइन पे तो थी। ऐसे कई फिल्में जो हैं, फिल्में आई वो शतरंज के खिलाड़ी <clears throat> है, इतनी जो फिल्में आई वो सब क्या नाम, सारी हर फिल्म का जो कथानक होता है अपने आप में बड़ा महत्वपूर्ण होता है। तो वही संदीप जी ने उस बात की पुष्टि करी। मैं बड़ा अहोभाग्य अनुभव कर रहा हूँ कि आज हमारे बीच में संदीप मारवा जी रहे। मैं उनका हार्दिक धन्यवाद करता हूँ और आशा करता हूँ कि वह भविष्य में भी हमारे सतमोला कवियों की चौपाल के लिए अपना आशीर्वाद बनाए रखेंगे। बहुत बहुत आभार Sandeep ji।
Thank you very much. दो लाइनों के साथ मैं खत्म करना चाहता हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल।
कि हम तेरे हो चुके हैं जब चाहे आजमा ले, नजरें तो मिल चुकी हैं अब दिल से दिल मिला ले, ऐ शम्मा तेरी खातिर परवाना बन गया हूँ, जरा देख ले आकर दीवाना बन गया हूँ, सजदे में गिर गया हूँ अब तो जरा उठा ले, हम तेरे हो चुके हैं जब चाहे आजमा ले।
आहा, हम्म, वाह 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 वाह।
और अब मैं जिनको प्रस्तुत करना चाहता हूं, प्रस्तुत किया वो इस कार्यक्रम के पुरोधा है, संवर्धन करता है, उनका नाम होता है श्री अनिल कुमार मित्तल। सतमोला ग्रुप के आप चेयरमैन हैं और सतमोला कवियों की चौपाल, सतमोला कवियों की चौपाल एक दूसरे के पूरक बनते हुए एक ब्रांड बन चुका है, बहुत बड़ा ब्रांड बन चुका है। उसका नाम होता है सतमोला कवियों की चौपाल। उसके pattern, chief pattern Shri Anil Mittal ji, आपकी हमें ब्लेसिंग चाहिए, जा जोरदार तालियों के साथ हम उनका स्वागत करें।
बहुत
नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल मित्तल, चेयरमैन सतमोला ग्रुप। मैं जैसे आप सब लोग जानते हैं कि 2004 के अंदर मैंने सतमोला कवियों की चौपाल आरंभ करा परवीन आर्य जी के साथ मिलके। तो हमारा उद्देश्य दोस्तों यही था कि जो आज ये काव्य पाठ है, जो ये ये बुद्धिजीवी वर्ग जो ये सुंदर काव्य पाठ हम लोग करते हैं, तो वो धीरे धीरे आज के ज़माने में लुप्त ना होता जाए। जो आज मॉडर्नाइजेशन चल रहा है, जितना tv पे हम और भी चीज़ें बढ़ती जा रही हैं, तो ये ना हो कि हमारी पुरानी जो ये एक sanskar थे, पुरानी सभ्यता थी, कविता पाठ था, वो धीरे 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 ये लुप्त होता जा रहा था। तो इसीलिए हम दोनों ने मिलकर 2004 के अंदर सतमोला की कवियों की चौपाल आरंभ करी, जिसके अंदर हम ऐसा प्लेटफॉर्म देते रहे हैं जिसके अंदर नए से नए कवि जो भी कवि काव्य पाठ उसमें करना चाहे उसका स्वागत करते हैं हम लोग, उन्हें मौका देते हैं नए नए कवियों को। और आप लोगों से यही निवेदन है कि जो भी चाहे आप पहली बार काव्य पाठ करते हैं तो आप सब सतमोला कवियों की चौपाल के प्लेटफॉर्म पर आएँ, आप लोगों का स्वागत है। उसके अंदर आप अपनी मौलिक कविताओं को सुनाएं, उनके अंदर जो भी कमी होगी तो हमारे पुराने जो एक्सपीरियंस कवि हैं वो उनको सुधारेंगे और आपको और इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे। आपसे निवेदन है कि सतमोला कवियों की चौपाल में आएँ और अपना काव्य पाठ करें।
सतमोला कवियों की चौपाल में अभी तक आपने सतमोला कवियों की चौपाल में देश के वरिष्ठ लब्ध प्रतिष्ठित कवियों को सुना, संदीप मारवा जी को आपने सुना, आपने हमारे अनिल मित्तल जी को सुना। यदि आप भी सतमोला कवियों की चौपाल में अपना काव्य पाठ करना चाहते हैं, आप नवांकुर हैं और आपको अभी तक कोई सही प्लेटफॉर्म नहीं मिला है, तो यदि आपने गलती से भी ये tv कार्यक्रम देख लिया है तो आप सही जगह पहुँचे हैं। tv स्क्रॉल पे चल रहा number nine seven one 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 eight two one eight three पे आप हमसे व्हाट्सअप कीजिए, आप हमें टेक्स्ट मैसेज कीजिए, आप हमें फ़ोन कीजिए। ये हमारी लाइन 24 घंटे खुली रहती है, इस पे आप हमें कर सकते हैं। और सतमोला कवि की चौपाल केवल नवांकुरों को मौका ही नहीं देता, शुभ अवसर ही नहीं देता, विश्वसनीय प्लेटफॉर्म है। देखिए, लोग तो कहेंगे, लोगों का काम है कहना।
वाह।
हम समालोचना आलोचना से घबराते नहीं हैं, लेकिन कुछ लोग दुष्प्रचार करना चाहते हैं, करें। लेकिन वाकई में ये गाना <clears throat> किशोर कुमार का जो गाया हुआ है, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। ये 20 वर्ष की चली हुई अन-, अनवरत यात्रा आगे भी चलती रहेगी, अनवरत चलती रहेगी, केवल एक परस्पर विश्वास के लिए। तो आइए आप हमारे कार्यक्रम के साथ जुड़िए। सतमोला कवि चौपाल में nine seven triple one eight two one eight three. मिलते हैं अगले रविवार कुछ नई शख्सियत के साथ सतमोला कवियों की चौपाल में। नमस्कार।
भोली, मैं तेरे बच्चे का बाप बनने वाला हूँ, ये देख।
ओ फुद्दू, ये गैस से भरा गुब्बारा अपनी माँ को दिखाइयो।
लाइफ में कुछ बातों का पचना बहुत मुश्किल।
और जब हो साथ सतमोला और उसका चटपटा टेस्ट तो हर चीज पचेगी आसानी।
Satmola celebrates the release of Fukrey 3 in theaters near you.